नमस्ते दोस्तों, सभी को राम राम। ये देखिए, आज मैं मफलर पे ये जो beeding करी हुई है क्रोशिए से, ये कैसे करते हैं। मफलर हो, कोई भी स्वेटर हो, कई बार क्या होता है कि जब हम बनाते हैं तो उतनी फिनिशिंग नहीं आती, तो फिनिशिंग के लिए हमें ये साइड में इसकी किनारी बनानी होती है क्रोशिए से। तो कैसे बनी हुई है वो मैं आपको बताऊंगी। ये मफलर डिजाइन मैंने अपने चैनल में डाला हुआ है, आप देख सकते हैं चैनल में बनाने का कैसे, कितने फंदे से कैसे ये डिज़ाइन है, पूरा तरीका मैंने अपने चैनल में इसका बताया है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैं आपको एक पैटर्न है मेरे पास बना हुआ मफलर का, जो मैं डाला है अपने चैनल में। मैं मफलर डिजाइन के कई डिज़ाइन डाले हुए हैं पैटर्न अपने चैनल में, देख सकते हैं आप। तो एक दीदी का कमेंट आया था, वो उन्होंने बोला था कि ये आप बना के दिखाइए, तो मैं आपको ये बना के दिखाऊंगी। मान लो ये मफलर पे बनाना है या कोई भी आपको स्वेटर पे बनाना है तो कैसे करेंगे। तो देखिए, मफलर पे बनाने के लिए जैसे ये मफलर यहाँ से मैंने शुरू किया है, जब ये पूरा हो जाएगा तो उसके बाद हम इसको कैसे शुरू करेंगे। देखिए, इसको शुरू करने के लिए हम ऐसे क्रोशिए से पहले एक फंदा ले बना लेंगे। धागा जोड़ने के बाद धागा जोड़ने के बाद एक चेन बनाएंगे इस तरीके से। चेन बनाने के बाद अब देखिए, एक चेन छोड़ के दूसरी चेन में हमें इस तरीके से इसको क्रोशिए को डालना है और सिंगल क्रोशिए से ऐसे बना लेना है, ऐसे। अब हमने जो ये सिंगल क्रोशिए से बनाया है ना, अब हम इसमें पहले ऐसे करेंगे, लपेटा करेंगे और यहाँ पर क्रोशिया डालेंगे। यहाँ जो हमने ये सिंगल क्रोशिया किया है इसके पीछे ऐसे ऐसे क्रोशिया डाल के और इन तीनों को पहले हम इकट्ठे बना लेंगे। फिर ऐसे हम वल डाल लेंगे और ऐसे करके इनको फिर हम डबल क्रोशिया में बनाएंगे। फिर एक बार फिर हम इसी तरीके से फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए, पहला क्रोशिया हमने सिंगल किया, दो हमने डबल किए। अब हमें चेन कोई नहीं बनानी, अब हमें इस तरीके से एक ये छोड़ के दूसरे में क्रोशिया डालना है और इस तरीके से सिंगल क्रोशिया से ऐसे इसको बना लेना है। फिर हमारा जो है ना ये बन जाएगा। पहले में तो हमें थोड़ा सा ध्यान से यहाँ पर इस होल में डालने के लिए ध्यान से देखना पड़ेगा। आगे के लिए फिर हमें ये मिल जाएगा होल अच्छा सा बड़ा, तो इसमें हमें ऐसे लपेट करेंगे क्रोशिए पे और वापस इसमें क्रोशिया डाल लेंगे ऐसे। अब इनको पहले वाले क्रोशिए को हम ऐसे करेंगे, इसमें दो क्रोशिए हम डबल करेंगे।
ऐसे। देखिए फिर हम एक ये छोड़ देंगे, अगले में इसको फिर क्रोशिया को इस तरीके से डालेंगे। तो फिर देखिए हम फिर इसमें ऐसे बल डाल लेंगे और इस वाले होल में ऐसे यहाँ पर क्रोशिया डाल के इन तीनों को ऐसे बना लेंगे। फिर दो बार हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए फिर हम एक छोड़ देंगे, फिर दूसरे में क्रोशिया डालेंगे। फिर इसी तरीके से हमें कहीं भी जितने भी बड़ा आपका प्रोजेक्ट हो, मफलर हो, स्वेटर हो, बनाते हुए जाना है और इसी तरीके से इसको कंप्लीट करना है। ये तीन मैंने लिए इसलिए लिए कि ये, ये तीन का साइज सही रहता है। एक हम सिंगल क्रोशिया करते हैं, दो, दो डबल। अगर आपको ये थोड़ा सा बड़ा साइज बनाना है तो आप इसमें चार भी कर सकते हैं, तीन बार डबल ले सकते हैं। तो मैं, मैंने जब भी मैं करती हूँ तो ये तीन ही लेती हूँ, ये साइज सही रहता है। अब मैं ये यहाँ तक करके फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए अब बनाते हुए हम, हम लास्ट में पहुँच गए हैं। लास्ट में हम इसको यहाँ पर ख़त्म करेंगे, ऐसे ख़त्म कर दिया। अब इसको ऐसे हम पैक कर देंगे और <clears throat> फिर काटने के बाद हम इतना धागा काटेंगे इसमें से, ए इतना, और फिर उस धागे को हम इसमें इस तरीके से यहाँ पे क्रोशिया डाल के और इसको यहाँ पर पहले पक्का करेंगे।
ऐसे। और इसको हमें फिर धागे को यहाँ पे ला के काट देना है। इसको यहाँ पर अच्छे से पक्का कर लेंगे। अभी तो मेरे को धागा काटना नहीं है ये, इसलिए मैंने नहीं काटा, लेकिन मैंने आपको इसलिए बता दिया कि इसमें से हम ये ले आएंगे ना तो यहाँ पर फिर हमारा कोई जोड़ नहीं दिखाई देगा। जब हमारा ये धागा कटा हुआ होगा ना तो ये यहाँ आ जाएगा और जोड़ नहीं दिखाई देगा, तो वो देखने में बहुत अच्छा लगेगा। और फिर जैसे ये एक फुम्बन हमने यहाँ बांधा है ना, तो हम फिर एक इस पे बांध देंगे, तो यहाँ पर ऐसे ये ये लग जाएगा यहाँ पर फुम्बन, तो ये बराबर हो जाएगा। तो ये देखिए किनारी हमें बॉर्डर जो होता है ना beeding इस तरीके से करते हैं। ये आप किसी स्वेटर पे बना बना के फिनिशिंग के लिए बना सकते हैं, सुंदरता बढ़ाने के लिए बना सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगता है इस तरीके से। तो देखिए आज की ये वीडियो थी, कैसी लगी आपको बताना ज़रूर कमेंट करके। और जिन दीदी के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है वो भी ज़रूर मुझे कमेंट में लिख के बताएं कि आपको ये कैसा लगा मेरा डिज़ाइन।